वेल्कम तू डाउट नट डाउट नट पर आप सही बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत है उमीद है आप सही बच्चे एकदम बढ़िया है एकदम अच्छे से और बढ़िया सारी बाते समझग रहे हैं हर एक बात को अच्छे से क्लियर कर रहे हैं OK ! तो बच्चो आज हम बात करने वाले यहाँ पर पी ब्लोक के next lecture के बारे में जो कि यह बच्चो आपका lecture नमबर 9. अच्छे से आपको इस lecture को देखना है, हर एक बात को अच्छे से clear करना है, जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो, कोई प्रोब्लम ना हो. तो बच्चो बात करें इस चेप्टर में अभी तक हम क्या क्या टोपिक हैं जो देख चुके हैं बच्चो तो बात की जाए तो हमने सबसे पहले इस चेप्टर में परीचेर देखा कि एक basic पीब लोक के बारे में क्या क्या information हमारे पास होनी चाहिए. पीब लोक में कौन-कौन से तत्व पाये जाते हैं, कौन-कौन से वर्ग पाये जाते हैं और हमने यहाँ पर किस तरीके से पहले हमने यहाँ पर यह नाइटोजन परिवार, फिर उसके बाद ऑक्सिएन परिवार, फिर हेलोजन अक्रिगे से और साथ में कुछ मातुपुन योगिकों का क्या संक्रण होता है ठेखिए उनका जलब गटन कैसे होता है तो वह सारी बाते हमने यहाँ पर देखिए उम्मीद है यह सारी भातें आपको समझ में हो nih आपको और इनको और इससे रिवाइज करना है तैकी आप अच्छे से पीव लोक में अपनी पकड़ को मजबूत कर सके मानते हैं यह जो chapter है थोड़ा theoretical है ठीक है लेकिन इससे question आते हैं कम से कम दो question तो इसके आते ही आते हैं तो इस chapter का अच्छा weightage होता है और थोड़ा इसमें chemical bonding का concept भी use होता है तो आप बढ़िया से इस chapter को अच्छे से clear कर सकते हैं जिन बच्चों का chemical bonding बढ़िया है वो भी इसको अच्छे से cover कर सकता है तो यह सारी बाते हैं आपको इसमें देखने को मिली तो अब आज के lecture में हम क्या करेंगे बच्चों आज के lecture में हम लगाएंगे questions ओके बढ़िया से questions हम लगाने वाले हैं अच्छे से हम practice करेंगे questions की ओके और सारे questions बच्चा previous year में पूछे गए हैं और इन questions को लगा करके आप यह देख सकते हैं कि हाँ क्या हम हमारा level उस level तक ला चुके हैं कि जिससे कि हम इन questions को लगा सकें किया हमारी practice ऐसी हो चुकी है जो हम इन questions को कर सकें ओके बढ़िया question है अच्छे सारे questions को आप लगाईएगा अच्छे से clear कीजिएगा तो पहला question बच्चों आप की screen पर यह रहा हाँ जी H4 P2O5 H4 P2O6 H4 P2O7 में phosphorus की oxygen अवस्पाएं हैं बहुत ही simple question है बहुत ही प्यारा question है आप easily इस question को कर सकते हैं बताओ बच्चों ओके हर एक question अपने आप में खास है अहम है तो आप बताईए और अगर आपको इनके नाम भी पता है तो बहुत बढ़िया बात है एक बार यह आप try कीजिए फिर में बताता हूं ओके option number 1, 2, 3 या 4 h4, p2, o5, h4, p2, o6, h4, p2, o7 कैसे बनाते हैं ठीक है try करें option number 1, 2, 3 या 4 सोचे, बहुत ही अच्छे question से मिटाईए संदचना बना लो, या x मान करके हल कर लो, बताए ना में आपको ओके, तो बच्चों बात करें यहाँ पर इन questions के बारे में तो जो पहला compound है h4, p2, o5, पहले तो मुझे इस compound का नाम बताओ h4, p2, o5, क्या होता है, जब हम h3, p3, o3 के दो अनू लेकर के जल निकालते हैं न, बिटा यह बनता है, इसका नाम है, क्या है pyrophosphorus अमल, this is your pyrophosphorus अमल, ठीक है तो pyrophosphorus अमले की संद्चना भी आपको आनी चाहिए, तो जड़ा देखो pyrophosphorus अमले में क्या होता है, मैंने आपको पहले ही बताया है, क्या फोस्फोरस अपनी जो oxy अमले होते हैं, उसमें क्या बनाता है, बच्चा, एक double bone तो बनाता ही, ठीक है, ओके, बाकी यहाँ पर एक OH होता है, एक H होता है, बच्चा, सेम इसी तरीके से दूसरे फोस्फोरस में होता है, बच्चा, एक OH और एक H, ओके, अब जड़ा देखो कितने oxygen हो गए, चार हो गए, एक oxygen दोनों के बीच में सेतु का कार्रे करता है, यह इसकी संद्चना हो गई, अब यहाँ पर सकते हैं, एक समान के यहाँ तो इसको हल कर लें, तो भी आप इस पर आवेश निकाल सकते हैं, ओके, हाँ जी, और जड़ा में पहले यहाँ पर संद्चना है, बनाएता हो सब की, H4P2O7, इसे क्या कहा जाता है, इसकी संद्चना में क्या होता है, एक डबल वोन ओ, एक डब रहता है, दो ओएच इस पर जुड़े होते हैं, दो ओएच इस पर जुड़े होते हैं, ठीक है, और यहाँ पर बंद होता है, एक से तू बंद, पी, ओ, पी, तीक, अच्छा, यह पाइरो फोस्फोरीक अमल हो गया, बहुत ही सिंपल है, सारे कॉंसेप्ट बहुत अच्छे इसे कहा जाता है हाइपो फोस्फोरिक अम्ड हाइपो फोस्फोरिक अम्ड हाइपो फोस्फोरिक अम्ड जिसमें यहां पर यसे तू बंद नहीं आता है पी डबल बॉन्ड ओ ओ एच ठीक है यहां पर ओ फिर यहां पर ओ फिर यहां पर यहां पर डायरेक्ट पी-पी इसमें पाया जाता है अब जड़ा देखो ध्यान से अगर आप बेसिक कोमन सेंस लगाएंगे ना तो इस कुशन को चुठकियों में कर लेंगे संदचना देख करके आपको कोई X मानने की जरुत नहीं है जैसे कि देखो ध्यान से मैं आपको यहां पर अपने कॉंसेप्ट बताता हूं कि ठीक है मैं कैसे देखता हूं ताकि आप भी वैसे देखना से जैसे कि देखो ध्यान से यहां पर अगर हम बात करें यहां पर बात करें ऑक्सियन है चलो पहले एक समान करके मैं आपको इन क्यों बताता हूं अगर मैं इस h4, p2, o, 7 के अनदर h4, p2, o, 7 के अनदर x मान करके हल कर लो चार हाइड्रोजन है एक हाइड्रोजन की प्लस 1 होती है ठीक है एक, 2x हो जाएगा ठीक है यहां पर 7 अक्सियन हैं 1 ऑक्सियन पर-2 आवेश होता है बराबर जीरो यहां से हल कर लोगे x बराबर कितना जाएगा 14 14 माइनस 4 कितना हो जाएगा आपके पास 10 10 बटे 2 5 5 उक्सिकन वस्ता प्लस 5 इस परावेश प्लस 5 इस परावेश ठीक है ओके तो ये 5 आगे जिसमें ये पहला वाला उप्शन बन लिया ठीक है अब जड़ा देखो ध्यान से अगर मैं इसको x मान करके हल कर लो तो 4 हाइडोजन है एक पर प्लस 1 आवेश होता है प्लस 2x प्लस 5 गुणा माइनस 2 परावर जीरो तो यहां पर 10 10 माइनस 4 कितना होता है 6 6 बटे 2 कितना होता है प्लस 3 प्लस 3 आवेश इस परावेश इस पराव बात करें तो यहां पर इसको x मान के हल कर लो तो 4 प्लस 1 ठीक है 2 फोस्फोरस से 2x हो जाएगा 6 माइनस 2 बराबर 0 कर दो तो 12 माइनस 4 होता है 8 8 बटे 2 हो जाता है प्लस 4 ठीक है तो वैसे यह option नमबर 1 बन चुका है ठीक है लेकिन मान लो आप कभी यहां पर कन्फ्यूज ह क्वेर हो रहे हैं तो आप इन पर जरा देखो द्यान से यह पी डबल बोन हो यह इस पर पाछाओ इसके आया होगा अगर आप समझना चाहरे है तो इस पर कितना होगा प्लस 2 आया होगा इसकी वह इससे पर प्लस 2 आवेश आया है ठीक है यहां पर वैटाजी फोस्फोरस के तुलड़ना में ज्यादा विद्वोत если अब जैě ऊक्सिजन जुड़ा होगा तो इसके वे कोई से प्लस वन होगा है तो आया कितना है। प्लस पांच यहां प्लस पांच अब जब है दियान से यहां पर प्लस चार आया पी फोस्फर ऐस दोनों समान विदितनता वाले हैं, दोनों पर आपस में कोई आवेश नहीं आएगा, इसकी वेशे प्लस टू आया, इसकी वेशे प्लस वन आया, इसकी वेशे प्लस वन आया, प्लस फोर, प्लस फोर, ओके, और ज़रा देखो ध्यान से, यहाँ पर कितना आवेश आता है, इस पर, यहाँ तो इस पर रहेगा, प्लस तीन इस पर रहेगा, ठीक है, कॉंसेप्ट समझ मैं, तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, बढ़िया से आप इन क्यूशन को समझ सकते हैं, अगर कॉंसेप्ट क्लियर है, नहीं तो एक समान की हल कर लो, ठीक है, ओके जी, अब आगे बढ़ते, दोनों तरी कई बढ़िया लगा होगा, हाँ, अब चलो अगला प्रश्ट, पी-फोर-ओ-टेन में उपस्तित, सेतू-ओ-ओ-टेन परमानों की संक्या कितनी है, अगर ऐसे क्यूशन पेपर में आते हैं, तो बहुत ही बढ़िया बात है, आपके लिए साइज जी आसान हो जाएगे, बस आपको संदचना पता है, तो काम हो जाएगा, अगर संदचना नहीं पता है, तो दिक्कत आ जाएगी, और इससे टफ क्यूशन वो होते हैं, लेंग्वेज वाले, जिसमें अभी के लिए दे रखी होती है, जिसमें सारा का सारा रटा हुआ ग्यान काम आता है, इसमें समझन पेंटा ओक्साइड का द्वी लगे है, ओके, हाज बताओ, बताईए मैं इसकी संदचना आपको, चार, दो, ती, पांच, या छे, हर एक कुश्चन को, हर एक कॉंसेप्ट को बढ़िया से क्लियर करेंगे, तो आप कर लेंगे, जैसे कि देखो ध्यान से, अगर हम बात करें यहां पर P4O10, तो बेटा P4O10 फोस्फरस पेंटा ओक्साइड है, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था, POP बंद पाया जाता है, टोटल इस प्रकार से, चार POP बंद तो यह इस प्रकार से पाया जाते हैं, जबकि दो POP विकर्ण के छोर पर पाया जाते हैं, इस प्रका पूछ रहा है, सेतु ओक्साइशन, सेतु ओक्साइशन तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, टोटल सेतु ओक्साइशन के तने आएँगे बिटा, छे आइँगे, ओके, अगर आपसे इसमें पूछ लेता, P double bond O, P double bond O, कितने हैं चार हैं, POP बंद कितने हैं, यह कितने ह अगर आपसे यह पूछ लें पी एकल बंद ओ यह कितने हैं पता सकते हो तीन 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 कितने हो जाएंगे टोटल बारा इस प्रकार से आपको यह पता होना चाहिए ठीक है कोई दिक्कत नहीं आएगी कोई लोड नहीं अच्छा आपसे पूछ लें फोस्फरोस का संक्रण फो इसका भी SP3, इसका भी SP3, ओके, और इसका भी SP3, इसका भी SP3, चारों के चारों SP3 है, फोसफोर्स, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, समझ में आ आगे हैं, नेक्स्ट कुश्ण, आयोडीन टिंचर है, बच्चों आयोडीन टिंचर जानते हुआप, जो की क्या होता है, लिया जाता है तो एक बार इस क्यूशन को भी बताओ वैसे यह कुशन देनिक जीवन में रसाइन वाले टोपिक से included उसमें भी इंक्लूड होता है ठीक है उसे में ज़्यादा काम आता है बस यहां तो क्या हो सकता है इस क्यूशन का अंसर आपके अकोडिंग ऑप्शन नमबर वन टू थ्री या फॉर बोलो बच्चो ओके तो बात करें बच्चो जो आयोडीन टिंचर होता है आयोडीन टिंचर एलकोहलिक के ओएच जो के ओषा होता है उस में ऑडीन का 2 x 3 % willion यही कहलाता है आयोडीन का टिंचर एलकोहलिक के ओएच यॉसोरी एलकोहलिक के आई जोई एक है न प्रस में 2 x 3% इसका विलियन कहलाता है आपके पास टिंचर ओफ आयोडीन या आयोडीन टिंचर ठीक ध्यान रखिए हाँ जी आयोडीनी करत नमक बनाना है ठीक ना आयोडाइजड सॉल्ट आपको बनाना है उसके लिए निम्न लिखित में से दो लवनों का प्रयोग किया गया था ठीक है य आयोडीनी आयोडी करत नमक बनाना है तो कौन से दो लवन प्रयोग किये जाते हैं अंदा बच्चा भी अगर इसको पढ़ेगा ना तो वो भी बता देगा ठीक है कौन सा के आयो 3 के आई आई 2 और है पहला दूसरा तेसरा या चोता लगाओ भी दिमाग क्या होगा आपके कोडिंग इस कुश्चन का अंसर बच्चा ऐसे कौन से दो लवन हैं जो यहाँ पर प्रयूक्त होते हैं पहला दूसरा पहला तीसरा चोता दूसरा और चोता और तीसरा और चोता दिमाग लगाओ कर सकते हैं आप ठीक है बताई बच्चों आयोडी क्रत नमक बनाने के लिए अरे भाई देखो क्युश्चन की लैंग्वेज समझो ना प्युश्चन क्या बूल रहा है कि दो लवन लवण मतलब जिसमें धनायन और रिनायन हो जो आयनिक योगिक हो अब जड़ा देखो ध्यान से क्या I2 आयनिक योगिक है नहीं है न एक आयनिक योगिक है नहीं है वो सह सही हो जाक योगिक है जड़ा देखो ध्यान से क्या आयो 3 पोटेशियम क्लोरेट पोटेशियम आयोड यहां एक आइनिक योगी हो गया पोटेशियम यह हो गया तो इस तरीके से आप इनको इसली ध्यान रख सकते हैं पक्की बात क्लियर है तो यहां पर यह दोनों क्या है लवन ही तो है और वही हमसे पूछ रहा है तो बिना देखें आप यहां पर पहला ऑप्शन टिक करते हैं लवन की बारें पूछ रहा है यह दो लवन है बाकी तो यहां पर सरसायज मैं हुश्क निजो कि चुछ कि यह पड़ा रहे हैं यहाद आ रहा है संदचना वाला पार्ट जिन्हों ने यहाँ पढ़ रखा है उसके वारे नहीं आ रहे हैं क्योंकि जातर कुश्चन केमिकल बॉंडिंग से इसमें पूछ जाते हैं और अगर अभीक्रियां संबंदित या थियोटिकल पढ़ लिए पूछ लिए तो फिर आप के लग जाएंगे अच्छे से ठीक है न फिर आप अपने कॉंसेप्ट अगर इस ट्रोंग नहीं करेंगे तो फिर आपको प्रोब्लम आएगी ठीक है हाँ जी तो आपको सारे कॉंसेप्ट बढ़िया से क्लियर करने हैं हर एक बात को अच्छे समझने तो कोई दिक्त नहीं है ठीक है हाँ जी है एच्छ पी ओ थ्री में कितने पी डबल बॉन ओ बंद उपस्तिते हैं यह आप बताइए बच्छा है एच्छ पी ओ थ्री होल था इस क्या होता है सोचो ओके और इन और्गिनिक में तो अगर आप एंसी आर्टी आपकी सफिशन्ट होती है लेकिन अगर ऐसे कोई कुशन आ जाए तो इंसी आर्टी में तनकी बारे में जाता बखान नहीं है न तो उसे लिए हमें थोड़ी और अच्छे से प्रैक्टिस करनी होती चीज़ों की ठ यह कहना भी उचित नहीं केवल एंसी आर्टी सफिशन्ट है ओके ठ्योरी आप उसमें से अच्छे से कवर कीजिए बढ़िया से कोई दिक्कत नहीं लेकिन एक्स्ट्रा बाते भी हमें ध्यान में रखने होती है अगर हम बात करें यहां पर एच्पीयो थ्री होल थ्राइज इसमें जो अंदर लिखा हुआ है इसका नाम क्या है बेटा मेटा फोस्फोरी कमल पढ़ाया था मैंने मेटा फोस्फोरी कमल बहुलक चक्रिय बहुलक के रूप में पाया जाता है अब होल थ्राइज मतलब त्रीलक के रूप में पाया जाएगा इसमें तीन पी ओपी बंद O9 है फोस्फोरस अपने अक्सी अमल में आम तोर पर पांच बंद बनाता है कितने बंद दिखाए दे रहें आपको यहां पर दो एक डबल बॉंड आ जाएगा और एक अल बंद कितना आएगा SP3 अगर आप से यहां पर पूछ लिया जाएं POP कितने इन तीन हैं पी डबल बॉंड ओ कितने आ बिटाझी वहीं गलती से तीन आगए पी ओ एच बंद कितने वह भी कितने हैं तीन है ओके सह तरीके से आपको इसका पूरा पोस्ट्माटम करना होता है ठीक है प हैं दो तर एक और भी यश्टिसा के बिच फेल करने पड़ेंगे और फिर 30 लेकिन पी befूर रहा यहां पर एकल बंद वाले सारे इनक्लूड करने पढ़ेंगे सर यही यही question करवाओगे क्या बिटा यही पूछे जा रहे हैं क्या करें एसटू ओईटू माइनस में है क्या है इसमें सस बंड, स उ ब्रिज आ ओओड लेंद आर समझ भेजम जा किया कैवलिसमें सस बंड है स Magnus अचया किया इसमें अ फिरोंगा moisture बंड है इसमें सबी तरहर इसममान लंबाई तैंagen सर्ण करव में सोचने के पैसे नहीं लगते हैं सोचिए और बताइए क्या होगा इसका आंसर अच्छे से आपको concept clear करना है अगर आपके concept clear है तो कोई दिक्कत नहीं आनी है बच्चा और अगर concept ही clear नहीं है तो फिर बोलते हैं दिक्कत ही दिक्कत है हाँ जी S208 2- अब बच्चों जड़ा देखो ध्यान से कुशन को करने के पीछे ट्रिक ट्रिक बस इतनी सी है यार ये माइनस टू कब आया होगा ये एक आयन बना है कही न कहीं ये ओक्सी अमल रहा होगा ओक्सी अमल मतलब हैच प्लस देने वाले तो इसने दो एच निकाल दिये तब ही रिनायन आया है वापस दे दे शकल कैसी बन जाएगी इसकी एच टू एच टू एच टू ओएट अरे ये तो हम जानते हैं क्या बोलते इसको मार्शल अमल मार्शल अमल का रिनायन है वो समझ मैं अब जड़ा देखो ध्यान से इसकी सन्रचना तो मैंने आपको बता रखी और आपको भी याद होगी अब जरा देखो इसमें प्या यह तिचा है बोलो क्या यह में सर परुख्सी मन कर मद अच्छा कर झाल गरो कर में इसमें अब अब बच्क च्च जरा देखो ध्यान जिसा आप इसको एकशुमान कर गळ tutorial गरों जड़ा अगर मैं इसकी ओक्सिकनावस्ता निकालूं, 2 प्लस 1 प्लस 2X प्लस 2 गुणा माइनस 2 बराबर 0 कर दूं क्या, तो यहाँ पर यह कितना आ जाएगा, 2 प्लस 2X माइनस 16 बराबर 0, तो X बराबर कितना आएगा, 7, सल्फर तो अधिक्तन 6 ओक्सिकनावस्ता दर्शाता है, 7 के से आ गया, मतलब यह गलत है, या तो 6 आएगा, या 6 से कम आएगा, अब सोचो, तो अब यहाँ पर यह कॉंसेप्ट नहीं लग पा रहा ना, परोक्साइड बंदें यहाँ पर, परोक्साइड बंदें, मतलब दो ऑक्सिजिन पर केवल-1, ज़दे देखो ध्यान से, चमका नहीं चमका, बेखो ध्यान से, चमकेगा अपर, इस ऑक्सिजिन, इस ऑक्सिजिन के उपर, खुद की वज़े से कोई आवेश आएगा, नहीं आएगा, जबा देखो धियान से वापस जैसे में ट्रिक बताइती न वो ट्रिक काम करेगी अब देखो धियान से इनके बीच में डबल बोंडे तो इस ऑक्षिन के वेसे पर फिर फिर प्लस दू आवेश आया इस oxygen की वेशे पर फिर प्लस दू आवेशा है इसकी वेशे प्लस बनाया इसकी वेशे प्लस बनाया कितना आवेशा है टोटल प्लस छे इस पर देखो इस oxygen की वेशे प्लस वन उपर वाले की वेशे प्लस टू इस वाले की वेशे प्लस वन इस वाले की वेशे प्लस टू तो प्लस छे इस पर है अवरोल प्लस छे इस पर है इन दोनों ओक्सियन पर माइनस वन माइनस वन है ओ माइनस ओ माइनस यही तो होता है तुम्हारा परोक्साड आयन ओ टू-टू-बया कर इस पर माइनस वन माइनस वन ट्शंद तो प्लस 7 न ओ खरके क्या एगी प्लस 6 आएगी तो समझ में आ गईडू आही तो एसे न करके कूल है या नहीं है इस तरीके से देखना बात पते की है ओके अब जिसे कि देखो ध्यान से यही पर यह एक और मैं चीज समझाना चालता हूं जैसे कि H2 H2 S4 O6 यह क्या है H2 S4 O6 टेट्रा थायोनिक अमल इसका नाम क्या है बिटा टेट्रा थायोनिक अमल याद करो क्या यह इसका ही भाई यह H2 SN O6 वाला ऐसा कुछ याद करो मैंने बताया था पोली थायोनिक अमल तो यहां पर दो तो इधर अगल बगल में जुड़े रहेंगे इधर OH OH और बाकि जो बचे बीच में जूलेंगे कितने सल्फर बचे दो दो सल्फर बीच में जूलेंगे अब मुझे बताओ किस सल्फर पर कितना आवेश चलो यह कॉंसेपट भी होजाएगा यहां पर सर यह दोनों सल्फर तो आपस में जुड़े होएं समान समान है और इधर भी सलफर है वहाँ तो बीच में उक्सियन से इधर सलफर था अब देखो यह सलफर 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 क्या इस सलफर पर इन दोनों सलफर की वेशे कोई आवेश आएगा नहीं आएगा क्या इस सलफर पर इन दोनों की वेशे कोई आवेश आएगा नहीं सिर्फ फैसे ॥ तो टॉटल फांक इस पर नीचे वाले की वैसे प्लस टू एस से माइनस तो इस वैसे फिर पॉइस फैस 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 तर सिर्फ पांचники काम आ अब तुमारे इसलीए मैंने ने बताया था नहीं तो इसमें यह प्रवाय के अब आगे बढ़ते हैं गोत्त आविए चिए 6 इन्हीं Network Seriously सइनल उफाइड को स्यक्याय में किया जाता है तो उनकाउब Śैठ प्राप्त है सात में सच ऑगया है अगर इतना भी आता ना तो भी आपकांतर निदे निकलती है कभी गभी सवति गаєर सकती kind सम्गोटू गेश जलती हुई सलफर की गंद वाली गेश है बर्निंग सलफर यह अमल वर्षा का कारण भी वनती है अमली वर्षा अब जड़ा देखो ध्यान से अमली वर्षा सलफर की उक्साइड होते हैं तो भाईया यह तो वेसे ही कट गई है उक्साइड है क्या नहीं है फिर आगे देखो श्रसन अंग को गहरी शती पहुंचाती है सी ओ टू से क्या सब शरीर में कोई शती पहुंचती है क्या नहीं पहुंचती है ठीक है हमारे शरीर में से निकलती है न मतलब शरीर में ही है इससे हमें कोई बीमारी होती है नहीं होती है अगला इसका जली विल इसका जली विलियन क्या बनाएगा है एच्टू एसो थी बनाएगा हाँ अमल तो बन रहा है दोनों में यह बनाता है कोई दिक्कत नहीं है कार्बोनिक अमल याद आया ओके अप्चायक के समानकार्य करती अप्चायक का मतलब खुद का ऑक्सिगन दूसरे का अप्चेन अप्चेन मतलब मतलब अक्सिगन वस्ता में ब्रो बडो तरी अब जड़ा देखो ध्यान से सलफर पर आविश कितना है प्लस छे अधिक्ता में तो अब क्या व्रद्दी होईगी नहीं होईगी तो क्या यह अप्चायक हो सकता है नहीं हो सकता है सलफर पर चार्ज प्लस फोर है क्या उक्सिगन अंक बढ़ सकता है प्लस छे में जा सकता है तो खुद का उक्सिगन तो दूसरे का अप्चेन बिलकुल ये बात सच सची है है कारव carbon carbon पर है प्लस फोर है कारवन का दिक्तम है तो यह एक के बाद कारे नहीं करता यह के यहें केवल एक मात्रापजाय अब चायद तो यह भी है सलफर पर माइनस चुअ साविश है यह ब6 mamma फी आपचायक होती है लेकिन एकता है जुभी नबनता है यह तो पहले स्टैप में कट गई ता यह और छो करना था यह था यह तो आंसर ork Om बागी तो बहुत ही बड़ा दे दिया जाए इसको समझ में आए कुशन बहुत ही बड़िया कॉंसेप्च्छल था मैंने कहा इस चेप्टर में दो ही तरह के कुशन बनते हैं विटा तीन तरह के मालनों जा देता एक तो संरचना केमिकल बोर्णिंग के उपर अभिगरिया के और या पर यासे लेंगरिज वाले कुशन si plugins धीक यह बढ़िया कुशन था अब अगला कुशन विरंजक चूण में अनुपस्तित होता है दिमाग है विरंजक चूण में क्या नहीं पाया जाता तो विरंजक चूण का बहिएं आमें तो पतह हैंना सुत्र Κीओ CACL2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH2.CAH तो विरंजक चून का संगठन याद रखना है यह होता है पूरा विरंजक चून का संगठन जिसको आप सिर्फ सी ए ओ सी एल टू भी लिखते हो ठीक है उसका पूरा का पूरा संगठन यह होता है ओके जी अब अगला क्यूश्चन एक च्युका प्रवाग को कारण क्या मैंने आपको लिखवा के प्रवर्वड़ी याद को आप च्यूर मैंने आपको लिखवै कि स्थी॥ वी उट actually एग होता है is compared to h3 my 2 और सबसे लास्ट में आता है itsasz भी 0 4 जय कूंस सामलियि Надज हो मिने इनके अलग अलग नाम भी लिखवायत है फोस्फोरिक अम्ल इसको बोला जाता है फोस्फिनिक अम्ल या हाइपो फोस्फोरस अम्ल फोस्फोरस अम्ल बोला जाता है फोस्फोरस अम्ल इसका आप ऐसे एक नाम लिख सकते हैं जैसे इसको फोस्फिनिक इसको फोस्फोनिक भी बोलते हैं चिंता मत करो इसका कोई दूसर नाम नहीं है ठीक है ओके हाजी पकी बात अरे हाँ इसको आप एक नाम और बोल सकते हैं फोस्फोरिक को और्थो फोस्फोरिक अम्ल भी बोल सकते हैं कोई दिक्यत नहीं कभी कभी आपको कुछ बुक में बेटा इसका नाम और्थो फोस्फोर यहां पर क्या होता है इसमें दो पियेच पियेच बंद होते हैं फिर अगर हम बात करें अगले वाले में दो ओएच एक पियेच बंद होता है और इसमें तीनों के तीनों ओएच बंद होते हैं तो जरा देखो ध्यान से इसके अमली सामड़ते का कारण क्या होता है इसमें एक ओएच और दो ओएच दो पियेच बंदों की उपस्तिती इसके अपचायक गुण को बढ़ाती है क्या दो ओएच और एक पियेच बंद की उपस्तिती इसकी क्या बढ़ाती है अपचायक सामड़ते को बढ़ाती है अपचायक गुण को बढ़ाती है क्यों क्योंकि इसकी वएसे इस पर प्लस वन आवेश आता है इस पर प्लस तीन आवेश आता है इस पर प्लस पांच है अब ये तो अपचायक हो नहीं सकता क्यों क्योंकि तो ओल्रेड़ी उच्छ उक्सिकरण वस्ता में कितना उक्सिक्र गए कतनों में से कौन सा गलत है कौन सा कतन गलत है ओ एन एफ सम इलेक्ट्रोनी है ओ एन टू माइनस के साथ अब ज़रा देखो ध्यान से इस क्यूशन को समझो थोड़ा केमिकल बोनिंग लगा हुआ है ओ एफ टू फ्लोरीन का उकसाइड है क्या पढ़ा है आपने सी एल टू ओ सेवन पर क्लोरीक अमल का इन हाइड्राइड है क्या सोचो ओ थ्री अनू मुड़ा हुआ है क्या सोचो और बताओ बहुत है आसान कौनसेप्ट है अगर आपको आता है तो बढ़िया बात है नहीं आता है तो गलत बात है सोची बच्चा लगाईए दिमाग इसमें क्या हो सकता है इस का अंसर आओ जरा देखें ओ एन एफ ओक्सीजन नाइट्रोजन फ्लोरीन मिलकर के कोई योगिक बन रहा है कुछ इस तरह का ओ डबल बोंड एन सिंगल बोंड एफ इसमें इलेक्ट्रोन कांट कर लो समिलेक्ट्रोन ही हमें है क्या यह तोटल इलेक्ट्रोन देख लो नाइट्रों के पास कितने होते हैं ? शोशॉब go तो इसमें देखो ओ टू एन माइनस ऐसे कोई संरचना यह बन रही है ठीक है तो इसमें जाया देखो ओक्सन के पास कितने एलेक्टोन है आठ दो है इसलिए दो से गुड़ा कर दिया साथ और इस माइनस उन के विज़ से प्लस वन तो कितना आ गया 16 और 16 चोहिस एलेक्टोन इसके पास भी चोहिस एलेक्टोन इसके पास भी है समझ मैं मतलब है तो सम इलेक्टोन यह यार पहला तो सत्य है जा देखो द्यांज़ इस प्लस सेवन आवेश होता है ओथरी अनू मुडा हुआ अनू होता है क्या हाँ जी बिलकुल यह बेंट होता है कुछ इस तरीके से ठीक है को ने कि नहीं रिपेंट शेप होता है बेटा मुडा वहहँ हो के-23 यह भी सत्य यह भी सत्य क्या है क्या एक्क्र सभी हमें पता है Oh f2 में तो ऑक्सियन पर तो सभी है क्या यह स्का ओक सैड्र कि नहीं कि यह या का फुरॉयड यह बोलना सभी है तो यह गलत है और जो कि गल्फ है वही हमसे मुझदल सह घैंनला क्यूशन तरीका जा रहे हैं सर कुष्षन बार बार यही यही पूछे जा रहा है फोस्फरस की न्यूनतम ऑक्सिग्रन अवस्ता किस में लगाओ दिवाग बच्चो सोचो क्या हो सकता है यहां पर ऑक्सिग्रन अंक अगर जिनोंने पता है वो क्यूशन को फटापट से कर लेगे अभी अभी मैंने बताया था एस्ट्री पी यो टू में फोस्फरस पर प्लस वन आवेश आता है एस्ट्री पी यो फोर में फोस्फरस से प्लस पाच आवेश होता है है एच फोर पी टू ओ सेवन पाइरो फोस्फोरिक अम बोलने ही कोशिश करो प्रैक्टिस करो इनकी ठीक है अरे यार द्वीलक लो ना एस्ट्री पी ओ फोर को दो रेप्टे मारो इसमें से जल निकालो और यहां से क्या होगा आपके पास बन जाएगा एच फोर पी टू ओ से बनेगा कि नहीं बनेगा बनेगा तो यह है तो यहां पर बिटाजी आवेश कितना आथा ता याद करो 14 मतलब यह ओक्सन में सबसे कम इस पर हो जाएगा पाइरो फोस्फोरी कंबल फोस्फोरस और हाइपो फोस्फोरस ठीक है ओके अगला क्यूश्चन सेलफर सलफर बंद अनुपस्तित है सर यही यही क्यूश्चन आते हैं क्या बिटाए पिछले सालों में पूछे गई प्रशने भरमार पूछी ग 05, H2, S2, O, 6 अब आप यह नहीं बोल सकते कि सर आपने यह नहीं करवाया अगर केवले NCRT को देखते को क्या यह सब कर पाते हैं आप नहीं कर पाते हैं ठीक है इसलिए हाँ जी ट्राइगरो किसमें सलफर सलफर बंद अनुपस्तित है जिनको पता है वो तुरंत देखते ह होगा जिनको नहीं पता है वो सोच रहे होंगे कि कैसे ने कैसे तो हम करें अच्छा मुझे पहले वाले का नाम बताओ ओलियम पाइरो सल्फियूरिक अमल दूसरे वाले का नाम बताओ है एचटू एसऊफर में से जब एक उकसे अटाकर के एक वचछा बढ़ा दिया था है एचटू एसथकोडाल का पाइरो व्ल 12 अमलma सल्फियूरिस अमल का पाइरो moy 발사 यो H2S2O6 देखा देखा लग रहा है H2SNO6 polythionic amyl तो ये dithionic amyl पढ़ा होगा जिनोंने उनको तो पता है H2S2O7 ये क्या है बिटा OLEUM है और OLEUM में तो ऐसा बन होता है Sulfur Sulfur बन जिसमें नहीं है इसमें जरा देखो यहाँ पर भी Sulfur Sulfur बन जाए चाहे डबल बोंड ही क्यों नहीं हो बट बन तो है यहाँ जरा देखो यहाँ पर भी है यह डाय थायो निकम और यहाँ पर भी होता है एक Sulfur इसमें 6 बन बनाता है और यह 6 बन बन गए सोरी 6 कहा बन है यहाँ डबल बन लाता है एक Sulfur इसमें 4 बन बनाता है उच इस तरीके से तो इसमें भी है इसमें भी इसमें भी इसमें नहीं है Sulfur Sulfur बन लाए ठीक है तो पहला option हो जाए अगला निमन की अमलता का सही करम बताओ निमन की अमलता का सही करम बताओ HCLO 3, HCLO 4, HCLO 2, HCLO बोलो बच्चो इनकी अमलता का सही करम क्या होगा हर एक question को अच्छे समझना है उसके answer तक पहुँचना है आपको अच्छे से तो बात की जाए अमलता के सही करम के बारे में तो कैसे देंगे इसका answer सोचो और बताओ क्या होगा इस question का answer तो जड़ा देखो ध्यान से मैंने आपको बताया था बिटा acidic strength अमलिय सामरते central atom की oxidation state के समानुपाती होती है अरे बात करें अगर हम HCLO 4 plus 7 oxygen अवस्ता यादे HCLO 3 plus 5 oxygen अवस्ता HCLO 2 plus 3 oxygen अवस्ता HOCl plus 1 oxygen अवस्ता तो जिस पर जितना ज़्यादा oxygen अवस्ता वो उतना प्रबल अमलो ठीक है तो HCLO 4, HCLO 3, HCLO 2, HOCl या HCLO option number 2 ठीक है इसका सही answer होगा concept को ध्यान में रखो memorize करो concept कोई भी भारी question नहीं है अगर आपने concept बढ़िया से कर रखा है अगर आप केवल लिखे ही लिखे जा रहे हो तब भी कुछ नहीं हुएगा लिखने के साथ साथ उनको समझो उनको याद करो revise करो तब आपके दिमाग में चेप्टर बेठेगा और तब इन questions को कराने का कोई ओचित्य है अगला question कोपर को सांद्र एचनो तरी के साथ गर्म करने पर क्या होता है बोलो अभी क्रिया उस समझनित कुछन आई आप कोपर लिया सांद्र एचनो तरी लिया गर्म किया तो क्या बनेगा बोलो जब कोपर को सांद्र एचनो तरी के साथ लेते हैं बनता है सरकोपर का नाईट्रेट बनता है और साथ में निकलती हें याद आ रहा है नात्मक अप्चेन विबह वाली धात्यवें नत्मक ह Divine से समान उतपात बनता है इसमें भी नाईट्रेट बनेगा नाइट्रेट आयन क्या होता है ऐनो 3 मैनस और कोपर पर आवेश और यहाँ पर निकलेगी तो कोपर नाइट्रेट बनेगा साथ में नूट्व बनेगी कोपर नाइट्रेट साथ में नूट्व का गई और अगर तनू लेता तो अगर मैं यहाँ पर इसके अभीक्रिया तनू H2SO4 तनू HNO3 के साथ करवाता बिटा तो यहाँ पर कोपर नाइट्रेट बनता साथ में एनूगेस बनती हैं यह पता होना चाहिए ठीक है फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है अगला क्यूशन निमन में से कोन से आयन यूग में दोनों इस्पेशीज में सलफर सलफर आबंद हैं अब इसको करो जिसमें सलफर सलफर आ है यह बताना है देखो मैंने कर भी लिया दिमाग में इस कुशन को अब आप बताओं क्या होगा इस कुशन का अंसर सोचिए बच्चों बहुत ही सिंपल है बहुत ही आसान है कॉंसेप्ट को पकड़ो जिरा देखो ध्यान से यह माइनस टू माइनस टू के सब पे आवेश आ रहा है तो यह माइनस टू क्या है यह अमलिस से जब एच प्लस आइन निकला तो रिनाइन बनाए हो है जैसे कि देख अभी अच्छा लग रहा है यह आयनों में तुड़ा जीवी लगता है सर मन गुड़ता है इसको देखकर के एच्टु एच्टु ओथ्री जड़ा देखो दियांसे यह टेटरा थाई उने कम अभी अभी संवर्शना बताई थी में आपको दो सल्फर बीच में जूलते हैं वही मिलते हैं यह आपके पास थायो सल्फरी कम अभी जड़ा देखो ध्यांसे ऐसे बना लिया ऐसे बाकी बनाओ ठीक है और देखो उनको किसमें सल्फर सल्फर आबन दे ओहो इसी में तो है एक बार बागी को भी चेक कर लो पिटा क्या उच में है या नहीं ट्राइ तो कर लो ठीक है न हर बार सुनी वी बातों पर विश्वास मत करो खुद करके देखो मैं क्या कर रहा हूं इनमें साइड्रॉजन जोड करके सोच रहा हूं ठीक है आप भी इससे सोच हो अगर आईनों में tone ना समझ पाओ तो टिक है बोले बच्चा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं बहुत है ही इंपोर्टेंट टोपिक है बेटा जी आपका यह है जो आपको समझना है अच्छे से समझना है इत्मिनान से समझना है और बड़िया करना है Okay बोलो हां जी कर सकते हैं आप अच्छे से बोली बिटा किस तरीके से यहां पर इन सारी बातों को हम अच्छे समझे तो जड़ा देखो ध्यान से बाकी भी आप ट्राई कर लेना नहीं आएगा यही इसका अंसर आएगा जड़ा देखो ध्यान से यहां पर इसमें Sulfur Oxygen corazónु कि this हाँ पर ता Ge daarं पर कि यहां पर क्या आता है तो यहां इसमें नहीं इसमें इसमेória नहीं तो यह इसा है जिसमें दोनों में स फलोरीन का कौन सा ओक्षियम्ल बनाता है फलोरीन HOF, HOFO3, HOFO4, HOFO2, बोलो, जी जरा, क्या बनाता है, HOF, HOFO3, HOFO4, HOFO2, बोलो बच्चो, याद गरो, मैंने आपको एक टेबल बताये थे, उसमें ये इस्पेस्ट लिखा हुआ था, कि फ्लोरीन केवल एक ओक्सियमल बनाता है, केवल एक, वो भी पहला, हाइपो फ्लोरस अम्द, HOF पाकी नहीं बनाता है, ठीक है, ओके, अगला क्यूशन, सलफर ट्राई ओक्साइड, त्रिलक, S3O9 में सलफर सलफर बंदो की संक्या कितनी है, सलफर ट्राई ओक्साइड जो त्रिलक है, उसमें सलफर सलफर बंदो की संक् ठीक है, ठीक है, बोला था मैंने प्रिवेस एर्स में पूछे गए क्यूशन से, अगर आप इनको बढ़िया से कर लेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, और उम्मीद है आपकी थियोरी इसमें आपकी मिनद कर रही है, हाँ जी, बोली बटा, क्या होगा इस क्यूशन का अंसर ओप्शन नमबर वन, टू, त्री या फोर, हर एक बात, हर एक कॉंसेप्ट को आपको अच्छे से समझना है, हर एक कॉंसेप्ट को क्लियर करना है, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी है, सब बढ़िया होगीगा, बस आप बढ़िया से इसको क्लियर कीजिए, कहीं कोई कोई दिक्कत नहीं आएगी कहीं कोई प्रोब्लम आपको फील नहीं होगी कि ओके हां जी क्लियर है बैटा ओके हां तो अगर हम बात करें सल्फर ट्रायोक्साइड तो बच्चों मैंने आपको इसके संद्चना बताइए ना एस त्री ओ नाइन लिखो या एस ओ त्री का होल त्रायज लिखो बता रखा है मैंने आपको इसमें क्या बनता है सल्फर ओक्सिजन सल्फर सोरी ओक्सिजन फिर सल्फर आता है फिर ओक्सिजन आता है फिर सल्फर आता है फिर सल्फर आता है फिर यहां डबल बोन ओ डबल बोन ओ बनता है डबल वोन सोरी डबल वोन ओ डबल वोन ओ बनता है तो इसमें बताओ मुझे कई सलफर सलफर बन दिखाए दे रहा आपको नहीं यह आकों का दोका है इसका अंसर चुनने है ठीक है ओके अगला क्यूश्ट एकजी एफ टू एस बी एफ फाइफ के साथ अभी करिया करके देता है जब एकजी एफ टू की अभी करिया करवाते हम एस बी एफ फाइफ के साथ तो कुछ बनता है क्या यादे कि आपको बनाया है क्या बताओ जी बताओ क्या बनता है क्या एसी अभी करिया देखी है क्या हमने बिल्कुल देखी योगा आत्मक उत्पादों का नि नमबर एक बनता है, दो बनता है, तीन बनता है या चार बनता है, सोचिए, सोचने में कोई टैंशन नहीं है, कोई पैसा नहीं लग रहा है, चिंतन करो, चिंता मत करो, सब बढ़िया होएगा, ओके, हाँ जी, कैसे इस कुशन का आंसर हम दे सकते हैं, बोलो बटा, एक, दो, तीन या चार, बोलो, ओप्शन नमबर एक, दो, तीन या चार, हर एक कॉंसेप्ट को समझो, हर एक कुशन को क्लियर करो, सब बढ़िया होएगा, जब देखो, मैंने आपको बताया था, जब इन दोनों के अभी क्रिया होती है, बटा, तो यहाँ पर बनता है, एक, एक, जी निकालने के लिए क्रैट लेना है, गली क्रूल में नचार जानeton काउट कर ले, तो पर एस बी किसमें आता है, ना mono नीजिलेंड, पाकिस्टान उस्टेलिया सब ऐन्टी वर्यार्टी से, सतो होते हैं, एक ऑनिस वचलोर बढ़ गया, तो साथ चंग 42 और 42 और 48 48 बटे आठ आठ से बड़ा है इसलिए ठीक है तो 6 आएगा 6 का मतलब SP3D2 संक्रण बिनना दिमाग पर लोड लगाएं अपने कर लिया ठीक है SP3D2 संक्रण अब कोई पूछा सर इसमें संक्रण बताओ अब ये तो दो परमानों तो सिदे जुड़ेंगे ना उसमें संक्रण कम से कम दो बन तो बने अगल बगल में ठीक है तो इसकांसर हो जाएगा अगला प्रशन कोलम एक और कोलम दो के बीच में कमपेरिजन करो और इनको बताओ ठीक है कि इसमें क्या क्या बाते हैं जो हो सकती है पॉसीबल ठीक है केरोजमल पोली थायोनी कमल पोली सल्फिरी कमल और थायो सल्फिरी कमल हर एक कुश्यन बढ़िया से गरना है बटाजी और अच्छे से आपको इसको निभाना है, बताओ, कोलम एक और कोलम दो में क्या रिलेशन हो सकता है, सोची, हाँ जी, सोची, पहले साइड में हो जाता हूं, अच्छे से, टाइम लगेगा इसमें, आप टाइम लीजिए, ये कुशन बढ़िया है, क्योंकि इसमें नाम दे र बढ़ा, तो अबाप करो, एक, दो, तीन, चार, में छिए कौलम, टीकि न, ए में इन में से कौनसा बंदे, बी में कौनसा बंदे, सी में कौनसा बंदे, पहले तो में यहीं नहीं पता, इनके सुतर क्या है, वहीं प्いきच्छर खतम, ठीक है, और अगर ऐसे बच्चे फिरूभी स्कूष्जन को ऑटेंब करते हैं जुनnesा उसको नहीं हम संभव ता माइनस वन मिले उर जिनको थोड़ा पता है है वह कर सकते हैं और जिनको नहीं पता है उनको छोड़नाई उचित है इस खूष्जन को है जी, ट्राइ करो गिटा, क्या आप कर सकते हैं इस क्यूशन को, तोड़ा हिंट देता हूँ, के रोज एसिड सुनाए आपने, इसका जो नाम है परोक्सी सल्फिरीक अमल है, कैसे बनाते हैं, यह आपको सोचना है, ठीक है, फिर पोली थायोनिक अमल, कैसे बनता है, पोली थ सल्फिरीक अमल और थायोनिक अमल, कैसे कैसे होता है, बताईए बच्चा, ओके, जैसे कि देखो ध्यान से, अब यहां पर बात करते हैं, सबसे पहले मैं बात करूँ, केरोज अमल या केरोज अमल, लिख फाया था मैंने आपको केरोज का अमल, क्या बोलते हैं इसको, परोक क्या होता इसका सेल்फियरिक अमल में एक उक्सिंग जोड़ दो ₹204 की ऊफ्टे 2000 five 145 इसमें एक क्या होता है पर उक्सी बंद होता है एक डबल भॉन 8 О है और यहाँ पर आता इंदел कि ज़ना देखो ध्यान से इस Teko के परोक्सी बंद पहली बार में बोली लग गई अपनी ठीक है लेकिन बागी भी चेक करो अगला दूसरा पोली थायोनिक अमल पोली थायोनिक अमल दिखने में कैसा होता है नॉर्मल ह2, Sn, O6 इसमें क्या होता है कि कॉरणर पर यहां पर S1O, S1O, O, H रहता है दूसी तरब भी से में साइसमू रहता है बटा है और बीच में क्या होते हैं, सल्फर सल्फर आते हैं, सल्फर कितने आते हैं, N-2, सुत्र के मताबिक, अगर यहां पर N सल्फर है, तो दो बीच में, अगल बगल में, और बच्चे वे बीच में, सल्फर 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 आ जाएंगे, तो इसमें क्या आएगा, इसमें P आ अगर बात करें वैसे तो पॉली सल्विरिक अमल और कुछ ही नहीं पॉली सल्विरिक अलग से कुछ होता नहीं ठीट है अगर हम बात करें यहां पर पौली तो पोली सल्फिरिक अमल अलग से ऐसा कुछ नहीं है बस इसमें क्या होता है SOS SOS का repetition होता जाता है SOS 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 इनका repetition होता जाए पक्की बात ठेके बस ये पोली इसलिए प्लस दूसरा है समझना मेरी बात होगा और एक और लिया ठीके अब ये ट्राइ अब इसको देखो इन दोनों को मिलाके H2 निकाल दो इन दोनों को मिलाके H2 कहीं से भी निकाल दो तुझरा देखो ध्यान से इधर क्या बचा है OH बचा इधर double bond O, इधर double bond O, क्या यह सल्फर इस ओक्सिजन की मदद से जुड़ जाएगा SOS आ गया क्या फिर double bond O, double bond O, अच्छा क्या यह ओक्सिजन इस सल्फर से जुड़ जाएगा क्या जुड़ जाएगा तो क्या यह SOS, SOS ऐसे आते जाएगे आते जाएगे मतलब पोली देखो यह ट्राई, ट्राई सल्फरी गमलो गया यह फिर आम इसको क्या बोल सकते हैं जब दो अड़ो जुड़ते हैं तो पायरो बन जाता है फिर बाकी वो इसका सामानी नाम है और इसका जनरल फोम ठीक है तो यहां पर एक रेखी बहुलक आपका बनता हुआ दिखाए देगा दो तीन एकोर होता तो फिर एकोर आ जाता आगी आ जाता तो इसमें सोस बंद आते जाते हैं और थायो में तो क्या होता है डबल बॉंड होता है ठीक है एच टू एस टू ओ थ्री इसमें क्या होता है बिटा तो लगबग लगबग सारे अमल आपने पड़ लिये हैं जितने आपके सलेबस में हैं जो पूछे गए हैं एक्जाम में हर एक बात क्लियर कर ली है शोट नोट्स किस तरीके से आप इसमें जितने भी संदचनाएं आईए ना उनको अच्छे से बनाओ उनके नाम लिखो संदचनाएं बनाओ सुत्र याद उने चाहिए आपको नाम याद उने चाहिए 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 ओकसी अमल हो चाहिए ओकसाइड हो चाहिए नाइटर नहीं होगी तो आपका काम नहीं जल पाएगा बहुत सो को उक्सिकरन उक्र लिखना नहीं आता है वह आपकी प्रोब्लम वीक प्वेंट को स्ट्रोंग बनाना है ताकि आपको कोई प्रोब्लम आप हर एक चीज को अच्छे से कलियर कर सके संदचनाओं का ज्यान आपको बढ़िया से होना चाहिए रियक्षण्स अच्छे से लिक लिक करेके याद करो रियक्षण्स को जितना लिखोगे उतना ज़popular याद हुई इस चैप्टर को याद रखने का एक बैसिक सा तरिका क्या आए बटा पथा है अभी आपने एक बार पड़ लिया एक बार और रिविजन कर लो अच्छे से इसको दिमाग से निकाल लो कि हाँ यह टॉपिक एसके बार एक सिक्वेंश बनाओ दिमाग में कि जैसे कि नाइट्रोजन परिवार में हमने क्या पड़ा नाइट्रोजन परिवार के बारे में बैसिक जान का रहे हैं फिर उनके बारे में रासाइनिक गुन धर्म पड़े फिर उनके बारे में नाइट्रोजन के योगिक देखे फिर एंटु देखा अमोनिया देखा नाइ से सिक्वेंस बनाओ दिमाग में सिक्वेंस बन जाएगा तो आपके चीजें बहुत आसान हो जाएगी और यह जो चैप्टर है आप अच्छे से कवर कर सकते और दूसरी बात एक बात और जो पी ब्लोग है इस पी ब्लोग के अंदर दो दो पार्ट होते हैं एक पार्ट आता है आपके इलेवन्त के अंदर जिसमें आपका केवल वर्ग संक्या अगर किसी बच्चे ने यह वाला सो भड़ा ला पर दौने नहीं पड़ा तो भी वह इसको समझ सकता है और दोनों पड़ाए तब तो बहुत बढ़ी है कोई दिक्कत नहीं आपका बेसिक अच्छे से स्ट्रोंग हो जाएगा अगर आप इनको भी अच्छे से पढ़ते हैं या इनको आप निपड़ रखा है तो सारी बातें आप बढ़िया से अच्छे से निपटा सकते हैं हर एक पार्ट इसका अच्छा है बहुत खास है तो ये सारी बाते हमने देखि बच्छो लियर है जी तो ये सब चीज़े हमने इस चेपटर में अच्छे से कवर कर ली ओके तो चलिए अब हम कुछ और बाते हैं जो यहाँ पर देख लेते हैं च्विस लगा लेते हैं अच्छे से ओके और गज पूर मेरे इस ऐसे स्वान के अच्छार है, सुतस्च ने इस पहला प्रस्वार ओर और फह दाव प्रशन आपकी ऑना बिशार मुस्वर भिसा, जाता है थोस PCL 5 कि सुरूप में उपस्तित होता है ऑप्शन नमबर एक दो तीन या चार बताओ बच्छो थोस PCL 5 कि सुरूप में पाया जाता है मन में से किसकी प्रोटोन बंदुता सरवादिक होती है निमन में से किसकी प्रोटोन बंदुता परोटोन से कौन लगा जाधा रखता है सिद्धी सीवा, स्टीबीन, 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 ठीक है, आर्सीन, SH3, फोसफीन, पियज़दी, अमोनिया, NH3, चार कंपाउंड है, NH3, PH3, SH3, और SGH3, किसकी proton बंदूता सरवादिक है हाँ जी तो बात करते ही दोनों question के बारे में तो ठोस PCL5 तो जो बेटा PCL5 ठोस होता है न यह किसके रूप में पाया जाता है यहाँ पाया जाता है PCL4 प्लस धनायन और साथ में यहाँ पाया जाता है PCL6 माइनस रिनायन के रूप ठीक है ओके तो इसका अंसर हो जाएगा option number 4 हाँ जी proton बंदूता मतलब proton से लगाओ कोन रखता है जो आसानी से proton को गरन कर सकी शार जो जितना बढ़िया होगा न मतलब शार यह सामर्ते के बारे में बात की जा रही है और शार यह सामर्ते बिटा उपर से जाने पर गड़ती है nitrogen फिर phosphorus वाला hydride फिर यह arcin फिर यह steven इनके नाम ध्यान लगना तो इसका अंसर हो जाएग option number 4 तो बच्छो आज के lecture में हमने क्या किया आज के lecture में हमने क्या लगाए अच्छे से प्रशन लगाए अभ्यास प्रशन हमने की है बढ़ियास इनको समझा हर एक प्रशन अपने आप में अहम था clear तो इसे के साथ बच्छो यह chapter आपका ही पर end होता है उमीद है यह सारी बात आपको बढ़ियास समझ में आई होगी हर एक बात अच्छे से clear होई होगी इसे के साथ आप सरी बच्छो का बहुत बहुत धन्यवाद जे हिंद